नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। नजर डाल लेते हैं खास खबरों पर। केंद्र सरकार की ओर से लाए गए तीनों कृषि कानून पर सुप्रीम कोर्ट ने 11 जनवरी तक सुनवाई को स्थगित कर दिया है। कोर्ट ने एक वकील की ओर से दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि हम किसानों की स्थिति को समझ रहे हैं। दरअसल नए कृषि कानूनों की संवैधानिक वैधता को लेकर कुछ वकीलों ने कोर्ट में जनहित याचिका दायर की थी। इस याचिका पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करते हुए कोर्ट ने कहा कि इस मामले पर अब सुनवाई 11 जनवरी यानी आने वाले सोमवार को की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने मुख्य न्यायाधीश एस ए बोबड़े ने टिप्पणी करते हुए कहा कि हमें हालात में कोई बदलाव नहीं दिख रहा है। इस पर सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि हम बात कर रहे हैं। वहीं अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने कहा कि हमें उम्मीद है कि दोनों पक्ष किसी मुद्दे पर सहमत हो जाएंगे। इस पर मुख्य न्यायाधीश ने कहा कि हम इस बात से वाकिफ हैं और चाहते हैं कि बातचीत और आगे बढ़े। इसके अलावा सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि इस मामले पर कोर्ट में सुनवाई होने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि अभी दोनों पक्षों के बीच बातचीत चल रही है। इस पर मुख्य न्यायाधीश एस ए बोबड़े ने कहा कि हम सोमवार को इस मामले को देखेंगे और अगर बातचीत सकारात्मक रही तो हम सुनवाई को टाल देंगे। बता दें कि कृषि कानूनों के मुद्दे पर सरकार और किसान दोनों ही पीछे हटने को तैयार नहीं है। किसानों ने कहा कि जब तक सरकार तीनों कृषि कानून वापस नहीं लेती और न्यूनतम समर्थन मूल्य व्यवस्था बनी रहना सुनिश्चित नहीं करती, तब तक आंदोलन जारी रहेगा। ISRO के सीनियर एडवाइजर और शीर्ष वैज्ञानिक डॉक्टर तपन मिश्रा ने आरोप लगाया है कि उन्हें तीन साल में तीन बार जान से मारने की कोशिश की गई। पांच जनवरी को उन्होंने सोशल मीडिया पोस्ट में इसका खुलासा किया कि बाहरी लोग नहीं चाहते कि ISRO इसके वैज्ञानिक आगे बढ़ें और कम लागत में टिकाऊ सिस्टम बनाएं। डॉक्टर मिश्रा ने इसे तंत्र की मदद से किया अंतर्राष्ट्रीय जासूसी हमला बताया है। उन्होंने डॉक्टर विक्रम साराभाई की रहस्यमय मौत का हवाला देते हुए केंद्र सरकार से जांच की मांग की है। डॉक्टर तपन मिश्रा फिलहाल ISRO में वरिष्ठ सलाहकार के तौर पर काम कर रहे हैं। इकतीस जनवरी को वह रिटायर हो रहे हैं। उन्होंने फेसबुक पर Long kept Secret नाम से एक पोस्ट में यह दावा किया है कि जुलाई 2017 में गृह मामलों के सुरक्षा कर्मियों ने उनसे मुलाकात कर आर्सेनिक जहर दिए जाने के प्रति उन्हें सावधान किया था। मुंबई से एक दिलचस्प मामला सामने आया है। मुंबई में एक महिला रतन टाटा की कार की नंबर प्लेट का इस्तेमाल कर अपनी कार चला रही थी। इस बात का खुलासा तब हुआ जब मुंबई पुलिस ने ट्रैफिक नियम तोड़ने पर देश के बड़े उद्योगपति रतन टाटा के यहां चालान भेज दिया। पुलिस ने बताया कि आरोपी महिला अपनी कार पर रतन टाटा की कार की नंबर प्लेट इस्तेमाल कर रही थी। पुलिस के मुताबिक महिला का कहना है कि उसे इस बात की जानकारी नहीं थी कि उसकी कार पर लगी नंबर प्लेट रतन टाटा की गाड़ी का ही नंबर है। महिला ने पुलिस को बताया कि किसी ज्योतिष ने उन्हें अपनी कार के लिए विशेष नंबर प्लेट के इस्तेमाल की सलाह दी थी, इसलिए महिला उस नंबर प्लेट का इस्तेमाल कर रही थी। पुलिस ने बताया कि यह मामला रात का था और आरोपी महिला थी, इसलिए महिला को तुरंत थाने नहीं बुलाया गया। महिला को बुधवार को पूछताछ के लिए बुलाया गया और महिला की गिरफ्तारी की काफी उम्मीद है। पुलिस ने आरोपी महिला के खिलाफ IPC की धारा 420 और चार सौ पैंसठ का मामला दर्ज कर लिया है। पुलिस ने बताया कि रतन टाटा पर ट्रैफिक उल्लंघन का जुर्माना लगाया गया था, लेकिन उन्होंने कोई ट्रैफिक नियम नहीं तोड़ा है। रतन टाटा समूह के अधिकारियों ने बताया कि रतन टाटा की ओर से ऐसा कोई नियम नहीं तोड़ा गया है, जिसके बाद इस मामले के बारे में पता चला। पुलिस ने माटुंगा पुलिस स्टेशन में कार को जब्त कर लिया है और महिला और उसकी कंपनी के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार मैचों की सीरीज का तीसरा टेस्ट आज सिडनी में खेला जाएगा। मैच से एक दिन पहले टीम इंडिया की Playing Eleven का ऐलान किया गया है। रोहित शर्मा की वापसी हुई है, वह टीम के उपकप्तान है। अजिंक्य रहाणे की कप्तानी में भारतीय टीम के सामने सिडनी क्रिकेट ग्राउंड पर तिरालीस साल बाद टेस्ट में जीत हासिल करने की चुनौती है। मौजूदा सीरीज फिलहाल एक एक से बराबर है। नियमित कप्तान विराट कोहली की गैर मौजूदगी में भारतीय टीम ने मेलबर्न टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया को आठ विकेट से मात दी थी। इससे पहले टीम इंडिया को एडिलेड में हार का सामना करना पड़ा था, जहां उसे दूसरी पारी में छत्तीस रनों पर आउट होने की शर्मिंदगी झेलनी पड़ी थी। सलामी बल्लेबाज मयंक अग्रवाल बाहर हैं। टीम को मजबूती देने के लिए हिटमैन रोहित शर्मा की वापसी हुई है। विकेटकीपर के तौर पर ऋषभ पंत अंतिम एकादश में बने हुए हैं। फिलहाल खास खबरों में इतना ही। जुड़े रहिए News World India के साथ। अगर आपको हमारी रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।